भोच्पुरी शुपिस्टार के सारी लाल्यादों पर अभी भी अक्षरा सिंग का कुमार चड़ा हुआ है वो अभी भी अक्षरा सिंग को घुलान ही पाए हैं कभी तो जैसे ही पवन सिंग ने अक्षा सिंग का दामन छोड़ा और ये बात कन्फर्म हो गई कि पवन सिंग और अक्षा सिंग में अब कुछ नहीं बचा है उनके बीच ब्रेक अप हो चुका है तो खेसारी लाल यादों ने मौके का फायदा उठाते हुए तुरंत ही पुर्दे डाला और इस आइटम नंबर के लिए खेसारी ने अच्छी खासी रगम अक्षा के लिए फिल्म के प्रोड्यूसर से जिलवाई वैसे अक्षा और खेसारी की जोड़ी इन दोनों के फैंस भोजपुरी सिनेमा में काफी दिनों से देखना चाह रहे हैं और बलमजी आइला व्यू में खेसारी लाल यादो और काजल रागवानी मुखी भूमिका में लेकिन फिल्म में अक्षा सिंग का एक तड़कता भरकता पूरे चार मिनिट का आइटम नंबर होगा जिस फिल्म में खेसारी और अक्षा की जोड़ी हो वो फिल्म अपने आप ही खास हो जाती है फिर वो चाहे फिल्म में अक्षा का एक आइटम नंबर ही खेसारी के साथ क्यों नहों वो काफी स्पेशल हो जाता है वैसे आपको बता दे कि बलमजी आइला व्यू की शूटिंग कंप्लीट हो चुकी है और फिल्म के पोस्ट प्रोड़क्शन का काम जारी है तो फिर तैयार हो जाइए फेसारी और अक्ष्रा के एक और हिट नंबर के लिए भोजपुरी जेकत की हाट और मस्तालेदार गौसिप के लिए हुगे सिब्क्राइब करना बिल्कुल नब भूले